आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये झगड़ा काफी वक्त से चल रहा है। इनकम्प्लीट लाइफ बहुत शानदार किताब है Vijaypat Singhania की, आप उसमें पढ़ें, उसको पढ़ें। उसमें मैंने पूरी नहीं पढ़ी है, लेकिन उसमें यह है कि पहले तो उसमें रेमंड्स कैसे फैला, कहां से शुरुआत हुई। रेमंड्स भारतीय कंपनी, बहुत लोगों को लगता है बाहर की कंपनी है, भारत की कंपनी है। अजीब बात है, पिताजी ने इल्जाम लगाए हैं बेटे के ऊपर कि वो मुझ पर चिल्लाता था। जेके हाउस एंटीलिया के बाद भारत का दूसरा सबसे महंगा घर है, 6000 करोड़ का। 36 इमारता बिल्डिंग है, 36, पहले 14 थी, 2007 में उसको तोड़ के 36 कर दिया गया। इतना खूबसूरत घर और पिताजी के लिए कमरा नहीं है, एक कमरा। मतलब ये अगर आप देखो कि इतना आलिशान, इतना बड़ा साम्राज्य, 11,500 करोड़ की कंपनी है रेमंड्स भारत की। कहते हैं ना कि अगर शादी हो रही है तो रेमंड्स का सूट नहीं पहना तो क्या पहना। बड़े महंगे आते हैं रेमंड्स के कपड़े और बहुत शानदार होते हैं, गजब की क्वालिटी होती है। कैलाशपत सिंघानिया ने, सिंघानिया नाम यहीं से आया है, कहते हैं ना सिंघानिया, मूवी में देखते थे बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट का नाम सिंघानिया होता था, तो यहीं से ही फेमस हुआ है। 1925 में कैलाशपत सिंघानिया ने नींव रखी थी रेमंड्स की। इंग्लैंड के से जो कॉटन आता था, जो कपड़ा आता था, उसको टक्कर देने के लिए। 1980 में Vijaypat Singhania है, उन्होंने इसको बहुत सारे सेक्टर्स में फैला दिया। हालांकि जो 84% बिजनेस है वो इनका कपड़े से ही आता है जो भी, लेकिन बहुत और भी जगह, पार्क एवेन्यू ये नई कंपनी बनाई, तो बहुत और सेक्टर्स में फैला दिया। और Vijaypat Singhania जो हैं वो आसमान छुआ दिया उन्होंने रेमंड्स को। उसके बाद उनके बेटे आए Gautam सिंघानिया। 2015 में Gautam सिंघानिया के नाम सब कुछ कर दिया यहां पे Vijaypat Singhania ने, एवरीथिंग, उनके 38% शेयर, सब कुछ प्यार में। और उसके बाद आज Vijaypat Singhania की हालत यह है कि वो किराए के मकान में रह रहे हैं, उनके पास फूटी कौड़ी कुछ नहीं है। किताब में उन्होंने बहुत अच्छे से लिखा है, केस अभी भी चल रहा है। और अब Nirav Modi, sorry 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 I am sorry, Nawaz Modi, Nawaz Modi से डाइवोर्स जो है वो Gautam सिंघानिया का हो रहा है। अब अजीब बात है कि नवाज मोदी ने भी यही आरोप लगाए हैं। तो बात करेंगे, Gautam सिंघानिया है ये, right, he is the one. ये Gautam सिंघानिया, ये उनकी वाइफ नवाज मोदी। हीरो भी फेल है इनके आगे, इतने सुंदर लगते हैं।
तो अब मामला क्या है, उससे पहले अगर आपको भी Gautam सिंघानिया जैसा या Vijaypat Singhania जैसा बनना है तो लिमिटलेस लीडरशिप का शानदार course आप जरूर अवेल करें। तीन सौ रुपए का है ये, आज लास्ट डेट है स्पेशल डिस्काउंट की। ये तीन सौ रुपए का course जो तीन सौ का स्पेशल डिस्काउंट है हम खत्म करेंगे, तो फटाक से course को अवेल करें, क्योंकि बीस से बहुत सारी किताबों का रिव्यू, मिनिमम ट्वेंटी लेक्चर्स, एक एक सेशन चालीस से पैंतालीस मिनट का। तो Gautam सिंघानिया ने ये पूरी सफाई दी है। सफाई क्यों दी है अभी इस पे आएंगे, लेकिन यहां पे जो नवाज मोदी हैं उनके बत्तीस साल बाद तलाक हो रहा है, ठीक है ना, एज अ कपल। अब देखिए इसमें नवाज मोदी ये कहती हैं कि मेरे साथ बदसलूकी की गई बाथरूम को लेके। बहुत सारे बाथरूम हैं, सैकड़ों बाथरूम हैं भाई, छत्तीस से मारता बिल्डिंग, आप समझ ही रहे हो, लेकिन उनको एक ही बाथरूम यूज करना था। इसको लेके मुझसे बदतमीजी की गई, मुझसे मारपीट तक की गई, मेरी भी छोटी बेटी को भी, निहारिका को भी मारा, मुझे दिवाली पार्टी में इनवाइट नहीं किया गया, डोमेस्टिक वायलेंस हुई है मेरे साथ। अब मैं चाहूं तो एफआईआर करा दूं, इंडिया टुडे के इंटरव्यू कहती कि मैं चाहूं तो एफआईआर करा दूं, और अब एफआईआर के नियम बहुत सख्त हैं आजकल, अगर डोमेस्टिक वायलेंस है तो नॉन बेलेबल है और बहुत सख्त। यह बात बिल्कुल सही है कि ज्यादातर फैसला पीड़िता के पक्ष में ही आता है, लेकिन हम इसको सॉर्ट आउट करेंगे। अभी कोई एफआईआर नहीं हुई है, सेटलमेंट होगा। सोर्सेस की माने तो 75 परसेंट नवाज मोदी ने कहा कि इतने शेयर मुझे चाहिए, इतने शेयर, और 25 परसेंट तुम रखो। वैसे आपको बता दूं कि कंपनी के शेयर्स अभी तो बटे हुए हैं, मैं सिर्फ यहां पे Gautam सिंघानिया के पास जितने शेयर है उनकी बात करूं, उसमें से 75 परसेंट मेरा चाहिए, क्योंकि तीन हिस्से बनते हैं इसके, ठीक है, मैं और मेरे बच्चे और आखिरी में तुम। तो 25 परसेंट भी हम तुमको बहुत दे रहे हैं, लेकिन ये है हमारे साथ डोमेस्टिक वायलेंस, हमारे साथ गलत हुआ। तो फिर उनका ये बयान आया और कहा कि कई बार हम मुझे बेइज्जती बेइज्जत किया गया है, कई बार मुझसे बहुत गलत तरीके से पेश आए हैं Gautam सिंघानिया। तो ये चीज है। तो बताते हैं कि बहुत ही अनफॉर्चुनेट है और मुझे लगता है कि अब मैं और नवाज दूसरे रास्ते पे चलेंगे, अब हम साथ नहीं रहेंगे। और जो हमारे दो हीरे हैं, निहारिका और नीसा, ये दो बेटियां हैं हमारी, हम इनके लिए जो बेस्ट है वो करेंगे। तो प्लीज हमारी निजता का सम्मान रखें। तो ये इनके ऊपर आरोप लगा। अब अगर इनकी बात करें तो ये इनके ऊपर पहला आरोप नहीं है। 2015 में, 2015 में Vijaypat Singhania Gautam Singhania के पिताजी हैं। वो इंटरव्यू मैं तो देखिए इमोशनल हो गया क्योंकि मेरे पिताजी तो अभी हाल ही में दिसंबर में, मतलब एक साल अब होने वाला है, उनका देहांत हुआ और मेरे लिए वो सबसे बड़ा लॉस था मेरी जिंदगी का। तो 2015 में जब मैं उनका इंटरव्यू देख रहा था तो उन्होंने बहुत बड़ी बात, बहुत शानदार बात बोली। तो उन्होंने किताब में भी लिखा है कि देखो, अपने जीते जी कभी भी अपनी संपत्ति अपने बच्चों के नाम ना करें, ये बात ध्यान में रखो। मुझे समझ में नहीं आता कि मां बाप को ऐसा क्या है। आप वृद्धाश्रम जाइए, कुछ कहानियां ऐसी हैं आपके रोते रोते ना आंखें सूज जाएंगी। एक कहानी मैं आपको पर्टिकुलर बताता हूं कि जो बेटा है वो मां बाप को लेके गया और बोला कि मम्मी इस पे साइन कर दो, अंगूठा लगा दो। साइन किया, उसके बाद एक सिग्नल पे उतारा, बोला कि मम्मी मैं आ रहा हूं। वो आए ही नहीं वापस, वो आए ही नहीं। मेरे बगल में यहां बैठते हैं एक सरदार जी बैठते हैं, ठीक है, चल नहीं पाते हैं वो बेचारे। तो उनका, उनके बच्चों का बगल में एक बार मैंने पूछा, क्योंकि वो बैठे रहते हैं और मतलब हम लोग जिससे जितना होता है हम लोग कर देते हैं उनके लिए। हम लोग ने पूछा, मतलब मेरे भाई ने पूछा कि क्या हुआ, तो बताते हैं कि बेटा मेरा घर था यहाँ पे और बहुत बड़ा घर है, यहाँ पे बंगला है, और मैंने वो नाम कर दिया उनके, बच्चों ने मार के मुझे बाहर निकाल दिया, अब मैं यहीं रहता हूं। तो बात यह है भाई, अवतार मूवी देखी है आपने, राजेश खन्ना वाली, वैसे ही बन जाओ। बच्चों पे इतना भी मोह ना करो कि सब लुटवा दो। तो यही बताता है कि जीते जी कभी भी संपत्ति में नाम मत करो, मरने के बाद कर दो, लेकिन एक फूटी कौड़ी ना दो, अपने पास रखो सारी चीजें, सारा पैसा, एक फूटी कौड़ी मत दो। कलयुग है, कलयुग, सांप हैं सब नहीं, लेकिन बहुत लोग, ठीक है, इंसानी फितरत, और इन सबके साथ भी फिर बाद में यही होता है, इन सबके साथ भी यही होगा, कर्म का पहिया ऐसे ही चलता है। लेकिन हेल्प कर दो, जितना हो सके हेल्प कर दो, लेकिन अपनी संपत्ति कितना भी मोह हो नाम ना करना, समझ रहे हो? तो यहां पे जो वाइफ है, जो पत्नी है, वो बता रही, Gautam सिंघानिया की पत्नी, वो बता रही है कि 75% यानी कि लगभग 1.4 बिलियन डॉलर के करीब हमको चाहिए, निहारिका, निशा और मैं, यानी कि तीन चार हिस्से होंगे ना 100%, तो तीन के 75%, तो फैमिली सेटलमेंट ऐसे ही होगा। और अगर नहीं है, अब यहां पे Vijaypat Singhania ने बोला कि वो तो मुझे गाली देता था, वो तो मुझ पे चिल्लाता था, वो बहुत बदतमीज था। विजय, Vijaypat Singhania ने बहुत पहले 2015 में किताब में भी लिखा है, रोते रोते कह रहे हैं कि मेरी बहुत बड़ी गलती होगी मुझसे कि मैंने सब कुछ अपने बेटे, कंपनी से लेकर शेयर से लेकर सब हजार करोड़ सारा का सारा अपने बेटे को दे दिया। तो वही बता रहे हैं कि, अ, ये बड़ा गड़बड़ है। तो इंटरव्यू में यही बताते हैं कि पहली बात तो वो नहीं चाहता कि हम उनके डिसीजन में इंटरफियर करें, ठीक है। जो भी Gautam Singhania डिसीजन, एक तो Gautam Singhania के ऊपर आरोप लगता है कि बहुत कंट्रोलिंग इनका स्वभाव है, मुझे नहीं पता, मैं तो रहता नहीं हूं, आरोप है। और Gautam Singhania भी अपने बचाव में कहते हैं दूसरा पक्ष भी हमको हमेशा सुनना चाहिए, तो वो कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है और मैं मेरी निजता का सम्मान करें। जब पिताजी से भी ये पूरा बवाल हुआ था तब भी उन्होंने स्टेटमेंट जारी किया था कि मामला कोर्ट में, मैं इस पर ज्यादा बोलना नहीं चाहूंगा, लेकिन मैं जहां तक बात आती है हमारे शेयर होल्डर्स और मेरे परिवार वालों के बीच में, तो मैं सबसे पहले शेयर होल्डर्स को चुनूंगा क्योंकि उनका हित मेरे लिए सबसे पहले है। तो ये भी उन्होंने कहा था, ठीक है। तो ये चीजें हैं। लेकिन उन्होंने बोला है जो इनके पिताजी हैं कि देखिए मैं वैसे तो इंटरफियर नहीं करना चाहता क्योंकि उनका आपसी मामला है, बट डेफिनेटली मैं अपनी बहू के लिए खड़ा रहूंगा और मैं कभी अपने बच्चे को सपोर्ट नहीं करूंगा। अब इससे पूछा कि क्या आप अगर मान लीजिए कि नवाज मोदी जो हैं वो आपके पास आए, अप्रोच करें, तो आपका क्या बोला कि बिल्कुल मैं एकदम हेल्प करने को लिए तैयार हूं एकदम। और आपको बता दूं कि आ, अगर मैं अपने बच्चे से मिलूं तो कभी मुझे सुनेगा नहीं क्योंकि वो मुझ पर चिल्लाता था, मुझ पर गालियां, तो बहुत कंट्रोलिंग बिहेवियर था, तो मेरा बेटा मेरी बात कभी भी नहीं सुनेगा, ठीक है। हो सकता है दिक्कतें आए। अब मेरा कोई बिजनेस नहीं है, अब उसने कुछ पार्ट ऑफ द कंपनी मुझे देने का फैसला किया है, लेकिन हां ये दो, ये एक तरीके से सेकंड डील है। अब मेरे पास आई हैव नथिंग, मैंने सब कुछ उसको दे दिया। अब गलती से कुछ पैसा है मेरे पास जिसकी वजह से आज मैं जिंदा हूं, एक किराए के मकान में रह रहे हैं, ठीक है, वरना मैं सड़कों पे धूल चाट रहा होता, मैं सड़क पे आ गया होता, पिताजी कह रहे हैं, और उसको बहुत खुशी होती। अगर मैं सड़क पे भीख मांग रहा होता तो मेरा बेटा विश्वास करेंगे, विश्वास ही नहीं होता। अच्छा, ऐसा बोला जाता है कि जो नवाज मोदी है, जब झगड़ा हुआ बहुत ज्यादा तो उनकी अंबानी फैमिली से बात हुई और पुलिस आई अंबानी फैमिली की मदद से, ठीक है ना। और मैं बिल्कुल इसमें श्योर हूं, अगर वो चाहता है, मतलब if he can throw his wife, जैसे उसने अपने पिताजी को घर से बाहर फेंका, अपनी बीवी को भी वो अपने घर से बाहर फेंक रहा है, तो मुझे नहीं पता कि वो कौन है, क्या है वो, क्या उसकी मेंटालिटी जो है वो है, ठीक है ना, ये चीज है। अब हर तरीके से आपको जो देना हो दो, बट मैं ये नहीं बोल रहा कि आप मत दो, आपको जो देना हो दो, बट सब मत दो, ठीक है। I am only saying give it it after you are gone. एक बार आप चले जाओ तो आप अपने बच्चों के लिए जो करना है करो, लेकिन अपनी लाइफ टाइम में मत करना ये। You will pay a very very heavy price. ये तो फिर भी लीनियंट हो रहा है, कह रहे दे दो, मैं तो बोल रहा हूं बिल्कुल मत दो, एकदम भी मत दो, हेल्प कर दो, पैसा वैसा चाहिए तो पैसे से हेल्प कर दो, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखो ना वृद्धाश्रम में जाके, मैं तो गया हूं दो तीन बार, तो जब वहां पे आप जाओगे तो आपको पता चल जाएगा, मतलब वहां मैक्सिमम केसेस जो हैं वो यही वाले ही आते हैं कि बच्चे ने निकाल दिया, बहू ने निकाल दिया, ये ऐसा हिसाब किताब है, ठीक है। इसीलिए तो बॉलीवुड में इतनी पिक्चरें बन गई और सब हिट हैं। इस कंसेप्ट पे जितनी भी बॉलीवुड में पिक्चरें बनी सारे के सारे हिट हैं।
तो बड़ी अजीब बात है, बहुत मतलब दुख होता है ये कि सोचिए कि इतना अमीर, हजारों हजारों करोड़ के मालिक, ऐसा। बाकी आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करें, बहुत ज्यादा फायदा होगा। Thank you so much.